बिग बॉस 13 कंटेस्टेंट से मिले परिवार वाले माहिरा की मम्मी ने दिपारच छाबड़ा को चैतावनी नमस्कार बिग बॉस 13 की टी आरपी हर हफ़ते लगातार बढ़ रही है वहीं इस रियालिटी शो के मेकर दशकों को सक्रीन पर चिपकाए रखने के लिए कोई न कोई निया तरीका निकालते रहते लडाई जगणों के बीच अब बिग बॉस के कंटेस्टेंट के रियालिटी चेक देने उनके परिवार वाले आ रहे हैं जहां सभी कंटेस्टेंट से उनकी फैमिली मेंबर्स मिल रहे हैं और उने घर के बाकिस सदस्यों के बारे में सतरक कर रहे हैं वहीं इसी भी सबसे ज़्यादा क्लास लगी कंटेस्टेंट पारत चाबड़ा की शेनाज गिल के पापा से मिले कर माहिरा शर्मा की मम्मी तक उन्हें बाते सुनाते हुए दिखाई देंगे बिग बॉस 13 में बंगलवार रात को यानि की आज 15 जनवरी को आने वाले एपिसोड के जलक शियर की गई थी जिसमें कर्टेस्टेंट से उनके परिवार वाले मिलते दिखाई दिये थे इस दोरान आरती सिंग्जे मिलने कृष्णा भी शेक मिलने आये तो आरती बहुत इमोशनल दिखी वहीं शेनास से मिलने उनके पिता पहुंचे शेनास के पिता ने उन से एक कसम ली है कि वो सिदा शुकला से आगे रिष्टा नहीं बढ़ाएगी इसके अलावा उनने पारस शाबड़ा को शेनास का सबसे बड़ा दुश्मन बताते पारस की जम कर क्लास भी लगाई शेनास के पिता ने पारस से कहा कि तुम पहले शेनास से कहते थे कि माहिरा तुम से जलती है और अब वहीं बाते शेनाश के लिए फैला रहे हो ज़े जलन फैलाने वाले तुम ही हो वहीं पारस की कलास तो माहिरा की मा ने भी लगाई उन्होंने पारस को रियालिटी चक देते बातों ही बातों में वार्निंग भी दे डाले उन्होंने कहा पारस मैं तुझे मारू तेरी गर्फरेंड अकांग शा बहुत प्यार ही है बाकी माहिरा तो तेरी दोस्त ही है तू किसिया करना बंद कर दे इस दोरान पारस चाबड़ा कुछ बोल नहीं सके बस छिपते हुए नजर आए वहीं मा की बाते सुनकर माहिरा शर्म तो दिखाई देंगे इस जगड़े में एक बार फिर मधुरीमा विशाल को पीड़ती दिखाई देगी